नाम लेनी की कोई जरूद नहीं मुझे जो बोलना है मैं बोलूँगा तो अयोधिया ने मैसेज दिया और मैंने इनसे पूछा कि हुआ किया और इनका जवाब आया मैंने इनसे पूछा कि आपको कब पता लगा कि आप अयोधिया में जीत रहे हो और आपने कहा पहले दिन से मुझे पता था और मैंने कहा ये क्या हुआ उन्हेंने कहा राहूल जी अयोधिया में एरपॉर्ट बना अयोधिया की जंता से जमीन छीनी गई और आज तक उन्हें भुआज़ा नहीं मिला है उन्होंने कहा जो भी छोटे-छोटे दुकानदार थे जो भी छोटी-छोटी building थी उन सारों को तोड़कर गिरा दिया गया और उन लोगों को सड़क पर कर दिया गया इनों ने ये भी कहा कि अहोटीया के inauguration में अयोदिया की जनता को बहुत दुख हुआ क्योंकि इनागुरेशन में अदानी जी थे, अम्बानी जी थे, मगर अयोदिया का कोई नहीं था भाए जाले, उनकी जमीन ले ली, उनके घर गिरा दिये, और फिर अयोदिया के गरीब लोगों को, किसानों को, मजदूरों को, मंदिर की इनागुरेशन तक नहीं जाने दिया, मंदिर के इनागुरेशन छोड़ो उसके बाहर भी नी जाने दिया, और इसलिए अयोदिया की ज तीन बार इन्हों ने कहा कि तीन बार नरेंद्र बोधी ने टेस्क किया दो बार क्या मैं अयोधिया से लड़ जाऊ और सर्वेयर्ज ने कहा अयोधिया में मत लड़ जाना अयोधिया में मत लड़ जाना अयोधिया की जंता हरा देगी और इसलिए प्रदान मंत्री वारा नसी गए और वहां बच के निकले तो यहोदिया की जंता को गवर को डराया पूरे देश को डरा दिया मैं आपको बताता हूं आज सुबह में आया राजनात सिंग जी ने बुस्कुर आके मुझे नमस्ते की और मोदी जी बैटे हैं मुझकराट नहीं सिरियस नमस्ते भी नहीं करते कहीं मोदी जी ना देख लें प्रॉब्लम हो जाएगी वोही कहानी गटकरी जी की है सचाई है अरे भाई या यहोदिया की जल्सका को छोड़ो यह तो भीजेपी वालों को डराते है अर झालों को जाएगी जीजेपी बैटे है